हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel economics by Sandeep Arora में। तो बहुत सारे बच्चों के हमारे पास मैसेज आ रहे थे, कमेंट्स आ रहे थे कि हमारा देश इतना मंदी के अंदर कैसे जा रहा है कि जब हमारी सरकार के पास नोट छापने की मशीन भी है तो क्यों ना हम नोटों को छाप के सभी लोगों को अमीर कर दें और हमारे देश को ग्रोथ की तरफ बढ़ा दें। तो साथियों सुनिएगा, आपने कभी सोचा है कि जब दुनिया भर की जो सरकारें हैं वो अगर नोट छापने की मशीन उनके पास है तो वो ढेर सारा पैसा छापकर क्यों ना सभी को अमीर बना दे। और अगर सोचिए सभी के पास ढेर सारा पैसा होगा तो वो सभी के सभी अमीर बन जाएँगे, अमानी बन जाएँगे, फिर कोई गरीब नहीं रहेगा, गरीबी नाम की चीज़ ही ख़त्म हो जाएगी, किसी को किसी से कुछ मांगने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस सुबह उठो, पैसे उड़ाओ, मौज करो, फिर तो कोई भी भूखा पेट नहीं रहेगा, कोई किसान मरेगा नहीं, सरकार से कोई भी शिकायत नहीं रहेगी, कोई भी भीख मांगते हुए नज़र नहीं आएगा, हर तरफ खुशियाँ ही खुशियाँ होंगी। लेकिन ठहरिएगा, इन सपनों को ब्रेक लगाइएगा। अगर अनलिमिटेड पैसा छप गया तो हर तरफ हाहाकार मच जाएगा। आज हम इस पूरे सवाल को अच्छे तरीके से पर्दा उठाकर समझेंगे कि ये सवाल किस तरह का है और क्या-क्या प्रॉब्लम्स क्रिएट करने वाला है। इसके अंदर जो उत्पादन करने की क्षमता है, क्षमता मीन्स उसके पास कितनी वस्तुएँ हैं, उसके पास और कितनी सर्विसेज हैं, उनके पास कितनी सर्विस प्रोवाइड करने की कैपेसिटी है, ये, ये उस देश की जनता पर डिपेंड करता है। अब सर्विस का मतलब आपको पता ही है, डॉक्टर से लेकर ऑटो मैन्युफैक्चर तक जितना भी है सब का सब सर्विसेज में, और गुड्स का मतलब सारी चीज़ें जितनी भी गुड्स हमारे जीवन जीने के लिए हमें चाहिए। गुड्स एंड सर्विसेज एक देश के पास होती है, उतनी ही करेंसी उस देश के पास होनी चाहिए। ये एक फाइनल फॉर्मूला है। किसी देश में उत्पन्न होने वाली गुड्स एंड सर्विसेज की कीमत ये बराबर होनी चाहिए देश की मौजूदा मुद्रा के। तो साथियों हम इसको एक एग्जाम्पल से समझेंगे। देश एक बड़ा बाजार है, सीमित मात्रा में गुड्स है वहाँ, और उन गुड्स को खरीदने व बेचने के लिए जिन टोकन्स, जिन कूपन्स का यूज़ किया जाता है वही करेंसी है। यदि करेंसी की संख्या बढ़ाने से गुड्स एंड प्रोडक्ट की संख्या में वृद्धि नहीं हो सकती, यानी हम अगर गुड करेंसी की संख्या को बढ़ा देंगे तो गुड्स और प्रोडक्ट की जो संख्या है उसमें वृद्धि नहीं कर सकते। होगा ये कि पैसा ज़्यादा होगा पर गुड्स नहीं मिलेंगी, गुड्स बहुत कम होंगी। तो इससे क्या होगा? इससे पूरे देश के अंदर महँगाई आ जाएगी, क्योंकि वस्तुएँ होंगी नहीं और केवल लोगों के पास पैसा होगा। क्या पैसे को हम खा सकते हैं? पैसे से कुछ बनने वाला नहीं है। इस चीज़ को एक कंफ्यूजिंग सा एक चैप्टर बन जाता है। इसको हम एक और एग्जाम्पल से समझेंगे। इसको हम एक इजी एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे किसी देश में पाँच लोग रहते हैं और सबके पास सौ सौ रुपये हैं, तो उस देश में 50 किलो चावल का उत्पादन होता है। तो उस 50 किलो चावल की जो उस समय की कीमत होगी वो 100 गुना में पाँच यानी पाँच सौ रुपये होगी। लेकिन होता क्या है, अगर उस देश की सरकार ऐसा कर दे कि वहाँ पर Unlimited Currency को छाप दे और उस समय लोगों के पास हम ये मानते हैं कि हज़ार हज़ार रुपये हो जाएँ, तो उस समय 50 किलो चावल जो प्रोडक्शन जितना हो रहा था उतना का उतना रहे, लेकिन लोगों के पास हज़ार हज़ार रुपये आ जाएँ, तो उस 50 किलो चावल की जो कीमत होगी वो कितना होगी, पाँच गुना हज़ार यानी पाँच हज़ार रुपये। पाँच सौ से कितना हो गई, पाँच हज़ार। ये किस वजह से? करेंसी को छापने से, क्योंकि वस्तु का उत्पादन हुआ नहीं। निष्कर्ष क्या निकला कि गवर्नमेंट जितने ज़्यादा नोट छापेगी उतनी ज़्यादा महंगाई बढ़ेगी, और इसी महंगाई को मुद्रा स्फीति भी कहते हैं, यानी डी एवोल्यूशन ऑफ करेंसी हो जाएगी, मुद्रा का अवमूल्यन हो जाएगा। अब इसी चीज़ को हम एक और एग्जांपल से समझें कि सरकार ने बहुत सारे नोट अगर छाप दिए और सभी को लाख लाख रुपए बांट दिए, तब उन लाख रुपए लाख रुपए सभी लोगों के पास चले जाएंगे। सभी को लाख लाख रुपए बांट दिए, अब लोगों के पास काफ़ी पैसा हो गया, लाख लाख रुपए सभी के पास आ गए, लेकिन वो लोग जब मार्केट में बिस्किट भी खरीदने जाएंगे तो उस बिस्किट को खरीदने के लिए भी उनको काफ़ी सारे पैसे देने पड़ेंगे। तो ये है कि करेंसी ज़्यादा हो गई, जो दुकानदार है वो भी ज़्यादा पैसे की डिमांड करेगा, क्योंकि आपके पास काफ़ी ज़्यादा पैसा है। इस बात का पैसा दुकानदार को भी होगा, गुड्स उस समय मौजूद नहीं होगी। करेंसी के ज़्यादा छपने से जो सभी वस्तुओं की कीमत, चाहे साबुन से लेकर अगर हम किसी भी गुड्स की बात करें जो भी हमारे लिए चाहिए, हमारे लिए ज़रूरी है, उनकी कीमतें भी आसमान छूने लगेगी। लोगों के पास पैसा तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा पर गुड्स की कमी हो जाएगी, गुड्स के जो दाम है वो आसमान छूने लगेंगे। इतिहास पर भी नज़र डालें कि इस मंदी से निकलने के लिए जब दो देशों ने ऐसा काम किया कि ज़्यादा नोटों को छाप दिया, तो उससे उन देशों के अंदर इन्फ्लेशन, महंगाई, मुद्रास्फीति बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी। पहले हम जर्मनी की बात करें तो प्रथम विश्व विश्व युद्ध के बाद जर्मनी की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी, उसके ऊपर दुनिया भर का बहुत ज़्यादा कर्ज बढ़ गया था। तो जर्मनी ने इस मुसीबत से निकलने के लिए क्या निर्णय लिया कि उन्होंने अपनी करेंसी को बहुत ज़्यादा छाप दिया। इससे क्या हुआ, गुड्स उतनी थी नहीं और करेंसी वहाँ पर ज़्यादा बढ़ गई। इससे क्या हुआ, डी एवोल्यूशन ऑफ करेंसी हो गई, यानी जर्मनी की करेंसी का अवमूल्यन हो गया, जिससे वो बहुत ज़्यादा मुसीबत में चला गया। दूसरा हम जिम्बाब्वे की बात करें तो जिम्बाब्वे देश ने भी ऐसा ही किया, उसने भी अपनी मंदी से निकलने के लिए बहुत ज़्यादा नोट छाप दिए, बहुत सारी करेंसी को पब्लिश कर दिया, गुड्स इतना थी नहीं, करेंसी की मात्रा ज़्यादा मात्रा में बढ़ा दी, तो उस समय वहाँ पर भी बहुत ज़्यादा मात्रा में इन्फ्लेशन आई और उस, उस जिम्बाब्वे की करेंसी का डी एवोल्यूशन हो गया।
जिम्बाब्वे की करेंसी का इतना डीवैल्यूएशन हुआ कि एक यूएस डॉलर 25 मिलियन जिम्बाब्वे डॉलर के बराबर हो गया। इसे हिस्ट्री के अंदर अति मुद्रास्फीति के नाम से भी जाना जाता है। तो ये दोस्तों नेगेटिव इम्पैक्ट आ सकते हैं। तो दोस्तों आपको समझ आ गया होगा कि जितनी ज़्यादा करेंसी छपेगी उतनी ही आपको इन्फ्लेशन का सामना करना पड़ेगा। यानी करेंसी की अपनी कोई भी कीमत नहीं होती है, उसकी केवल एक्सचेंज वैल्यू होती है। बदले में आप उस नोट को देते हो, इसे लीगल टेंडर भी कहा जाता है। जैसा कि आप कानून द्वारा ऑथोराइज्ड भी हैं कि आप गुड्स एंड सर्विसेज के बदले में उस नोट्स को एक्सचेंज कर सकते हैं। किसी भी करेंसी की अगर कोई प्रिंट करना है, किसी भी करेंसी को अगर पब्लिश करना है, तो ये आरबीआई, जीडीपी, राजकोषीय घनत्व और विकास दर आदि को ध्यान में रखकर ही किया जाता है। हमारे भारत में आरबीआई ही तय करता है कि कब और कितनी करेंसी को प्रिंट करना है। करेंसी को पब्लिश करने के सारे काम आरबीआई के द्वारा ही किए जाते हैं।
Young ones, young ones, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it, we live for it, we live for forever.